Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम discuss करेंगे वरक्षीट नमबर 72, 4 class 9th subject social science है और ये वरक्षीट आपके लिए 24th of January 2022 के लिए schedule की गई है आज की जो वरक्षीट स्टूरेंट उसमें हम new chapter start करेंगे that is electoral politics ठीक है जिसमें हम समझेंगे कि जो election होते हैं वो किसी भी country के लिए क्यों जरूरी है और जो आप कह सकते हो citizen है किसी भी country के ठीक है उनके लिए क्यों election जरूरी है क्या-क्या minimum आप कह सकते हो कि शर्ते होनी किसी भी democratic country में चुनाव कराने की वो सब हम इस chapter में पढ़ेंगे तो सबसे पहला जो topic है बच्चो वो है why elections की जो election है वो जरूरी क्यों होते हैं आप सभी बच्चे जानते हैं कि जैसे इंडिया है हमारा देश उसमें समय समय पर election होते रहते हैं ठीक है कभी center के election होते हैं कभ तो ये कराये जाते हैं अपनी पसंद के representative को select करने के लिए तो जो हमारी पसंद का जब जो प्रेजन्टेटिव जो है select होता है जो हम जो एक public को represent करता है लोग सभा में राज्य सभा में ठीक है upper house lower house में तो उसके लिए election कराये जाते हैं ताकि जो public है वो अपने जो demands है उनको सरकार तक पहुँचा सके अपनी जो इच्छाएं हैं उनको जो है जता सके उसके लिए एक particular area से एक representative का election किया जाता है ठीक है जो वहाँ के area की जो problems हैं वो सरकार के सामने रखता है और उसी के अनुसार फिर कानून नियम और decision लिए जाते हैं तो election जो है election is one of the main characteristic of a democratic country तो एक democratic country जो होता है ठीक है वो जो है क्या है main characteristic है किसी भी democratic country में election करवाना let's try to understand the significance of election through the example of assembly election in haryana in 1987 1987 के एक हaryana में जो election हुए थे उसके example से हम इसको समझेंगे since 1982 the state has been ruled by a congress party government तो 1982 तक जो है क्या था जो congress party है वो वहाँ पर जो है government में थी ruling party थी चोधरी देविलाल opposition leader led a moment थीक है नया युद्ध struggle for justice and found a new party लोगदल अब चोधरी देविलाल थे उन्होंने युद्ध अपोजिशन लीडर थे उन्होंने एक नया मुमेंट चलाया नया के लिए संगर्श और एक नई पार्टी अपनी बनाई लोगदल के नाम से तब 1987 में जब election हुए देविलाल won the election based on his promise to leave the loans of farmer and small businessman and become new chief minister of हरियाना तो 1987 में देविलाल ने जो अपना जो manifesto होता है उसमें दिया कि वो जो लोन है किसानों का जो है थी के छोटे businessman है उनका वो सब क्या कर देगा एक तरह से उनको जो हटा देगा या उनको माफ कर देगा और इसी के वेस्पे वो क्या बन गए वो chief minister बन गए हरियाना के 1987 में तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है यहां से पता चल रहा है कि जो लोग है ठीक है वो अपने according सही गलत को देखते हुए जो भी उनको ठीक लगता है उसके अनुसार वो सत्ता में सरकार को बिठा सकते हैं सत्ता में अपने चुने हुए लोगों को बिठा सकते हैं दस through the above example we can say that by election people can change the government if they are unhappy with the working of the existing government ठीक है तो election के द्वारा लोग जो है अगर वो उस government से खुश नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं वो सरकार को बदल सकते हैं existing जो government है उसको वो हटा कर दूसरी सरकार को ला सकते हैं elections can lead to change in the policy of the government election जो है वो जो government की policy है उसमें change जो है वो करवा सकते हैं ठीक है नमबर थर्ड है party that backs the majority of the seats in the लोगसभा form government in center और जिस भी party के sheet जो majority में होती है लोगसभा में वो center में government बनाता है and which backs majority in legislative assembly form the government in state और जिसके पास ज्यादा majority होती है assembly में वो state government बनाता है ठीक है वो state government जो है वहाँ पर हो जाएगी तो इस तरह से जो आप कह सकते हो जो election है वो effect करते हैं government पे अगर जो rule है वो public के according नहीं होते हैं तो उसमें जो ruling party है उसको नुकसान उठाना पड़ता है जैसे कि हम अभी current example समझ सकते हैं किसानों का जो MSP के according जो rule है ठीक है जो MSP के लिए rule आए थे वो कुछ areas में public को नहीं पसंद आए और उसका खामियाजा कहीं ना कहीं उस government को next election में देखने को मिल सकता है thus we need election as in an election the voters make many choices चीक है तो जो election है वो एक तरह से क्यों जरूरी होते हैं और क्या किस तरह से voters के लिए वो beneficial है so they can choose who will make laws for them तो election के थूरू वो चुन सकते हैं कि उनके लिए laws कौन बनाएगा कानून कौन बनाएगा they can choose who will form government and take major decision election के थूरू वो चूज कर सकते हैं कि government कौन फॉर्म करेगा और उनके लिए major decision कौन लेगा they can choose the party whose policies will guide the government and law making तो वे उस party को चुन सकते हैं जिनकी policies जो है will guide the government and law making तो जो कानून है वो कौन बनाएगा और जो government की policies हैं वो किस तरह से run करेंगी ये सब कुछ elections पे depend करता है now minimum conditions of a democratic election include अब देखे कोई भी democratic election है उनके लिए minimum condition क्या होनी चाहिए so पहली तो condition यही है कि everyone should have right to vote having one vote one value हर एक को vote जो है right होना चाहिए vote करने का और हर एक की vote का equal value होना चाहिए बिना किसी discrimination के बिना किसी आप कह सकती हो gender के बिना किसी area के सब की vote का equal value होना चाहिए जो कि हमारे इंडिया में है second election must be held at regular interval जो election है वो एक regular interval पे करवाने चाहिए जैसे कि हमारे इंडिया में बचों हर 5 साल के बाद election कराये जाती है number third है election should be conducted in a free and fair manner election जो है वो free and fair manner में होने चाहिए and parties and candidates should be free to contest election and should offer choices to the offer तो parties और जो candidate है वो free होने चाहिए election contest कराने के लिए ठीक है and voter के पास choice होने चाहिए अपनी जो government है उसको बनाने के लिए तो आप यहाँ पे आपको four questions देए गए हैं जिनके answer हम discuss करेंगे first question है why do we need election की हमें election की जरूरत क्यों है so election is an important part of the process of democracy in any democracy ठीक है तो election जो है वो important part है democracy का किसी भी democratic जो है हम बात करें democratic country की so election जो है वो क्या होता है election is an important part of the process of democracy democracy का important part है election to choose our representative we need election so that we can choose the representative of our choice so अपने representative को choose करने के लिए हम elections की need होती है ताके हम अपनी choice का representative जो है वो चुन सके ठीक है second question है what are the conditions to make election democratic ठीक है elections को कुसे कौन से condition है जिससे election जो है वो democratic होते है the minimum condition for a democratic election include तो first क्या है right to vote having one vote one value right होना चाहिए vote करने का जिसका एक एक वोट हो और एक सबका equal value हो second election should be conducted in a free and fair manner third freedom for parties and candidate to contest election हर एक party के पास freedom होनी चाहिए number fourth election should be held at regular interval regular interval पर election कराये जाने चाहिए question number third है if people are unhappy with the current government then what they can do अगर लोग current government से unhappy है तो वे क्या कर सकती है so if people are unhappy with the current government they can change the government through election तो क्या कर सकती है वो election के through government change कर सकती है question number four है can election in India be called democratic जो इंडिया में election होते है क्या हम उनको democratic कह सकते है तो बिलकुल कह सकते है yes election in India can be called democratic because of the following reason तो किस reason पर one person one vote and equal importance for all ठीक है ये जो है सबसे बड़ा reason है elections at fixed time interval free and fair election तो यानि democratic election की एक जो minimum requirement है वो हमारे इंडिया में complete होती है fulfill होती है इसलिए इंडिया के elections को democratic कहाँ चाह सकता है तो ये answer आप लिख लेंगे तो ये थी students आपके आज के ssd की worksheet I hope सभी को clear है अगर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को जरूर से like कीजिए share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए so thanks for watching have a nice day